किडनी से संबंधित क्या क्या बीमारी होती है? अमूमन सभी लोग जानते हैं कि दो आ, मानव शरीर में दो किडनियाँ होती हैं, एक्सेप्शनल केस में एक किडनी भी होती है और दोनों का फंक्शनिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो आप हमारे दर्शकों को बताएं, जो पहले अगर किडनी की समस्या से कोई भी पीड़ित है तो क्या क्या लक्षण होते हैं, सबसे पहले आप लोग किस तरीके से पता करते हैं ये किडनी से बीमारी से पीड़ित है?
तो जैसा कि आपने सवाल पूछा, किडनी के बीमारी के कुछ प्रमुख लक्षण होते हैं। उनमें सबसे जो लक्षण है, सबसे ज़्यादा जो होता है वो है पैर में या शरीर में सूजन होना, पेशाब में झाग आना, खून की कमी होना, उल्टी का आभास होना, भूख कम लगना, ये सब कुछ प्रमुख लक्षण हैं किडनी की बीमारियों के।
डॉक्टर साहब बताएं, जो किडनी की बीमारी अगर किसी को हो जाती है तो सबसे पहले वो किडनी कैसे सुरक्षित करे, है ना? इनकी बीमारी आप बताते हैं ये आपको हो गया है तो ये तो कई रीजन से होते हैं, तो हमारे दर्शकों को बताएं इसको कैसे सुरक्षित रखें, क्या खान पान के, के लिए, क्या दवा के लिए आप प्रिस्क्राइब करते हैं?
तो किडनी बीमारी होने का सबसे बड़ा कारण पूरे दुनिया में डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, दर्द की दवाइयों का अनवरत सेवन है, कुछ कुछ अनुवांशिक बीमारियां हैं जिसकी वजह से किडनी, हमारी किडनी ख़राब होती हैं। तो जैसा आपने पूछा कि किडनी को सुरक्षित कैसे रखें, तो जिनको भी डायबिटीज़ है वो अपना शुगर नियंत्रण में रखें, ब्लड प्रेशर है समय समय पे ब्लड प्रेशर का जांच करवाएं और ब्लड प्रेशर को नियंत्रण में रखें, अनवरत दर्द की दवाइयों का सेवन नहीं करें, कोई भी दवा बिना डॉक्टरी सलाह के नहीं लें। अगर आपके परिवार में किसी को किडनी की समस्या पहले से रही हो तो आप ज़्यादा सचेत रहें, समय समय पर अपनी किडनी का जांच कराएं। और जांच भी जो है वो बहुत कठिन जांच नहीं है, बहुत सस्ता जांच है। एक ब्लड में सीरम क्रिएटिनिन का जांच कराएं और एक यूरिन रूटीन जांच कराएं।
हाँ डॉक्टर साहब, अमूमन कहा जाता है अगर आपकी एक किडनी भी ठीक है तो आप जी सकते हैं, तो आ, दोनों किडनियाँ अगर ख़राब हो जाए और एक किडनी ठीक है और किसी किसी केस में दोनों किडनियाँ खराब होती है, किसी किसी में एक चल रहा होता है, तो कैसे वो सर्वाइव करेगा, कैसे बीमारियों से उबर पाएगा?
आमतौर पे हर इंसान को दो किडनी होती हैं, किसी किसी में एक किडनी होती है जन्मजात। तो अगर आपकी एक किडनी भी काम कर रही है तो आप एक स्वस्थ जीवन व्यतीत कर सकते हैं। आमतौर पे जब भी क्रिएटिनिन बढ़ता है तो इसका मतलब अगर आपको एक किडनी है तो वो ख़राब है, और अगर आपको दो किडनी है तो वो दोनों किडनी ख़राब है।
आ, तो किडनी को आदमी सुरक्षित कैसे रखे?
जैसा कि जैसा कि अभी मैंने बताया, सुरक्षित रखने के लिए अगर आप डायबिटिक डायबिटिक हैं तो समय समय पे अपने शुगर का टेस्ट करवाएं, शुगर को नियंत्रण में रखें। अगर आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी है तो ब्लड प्रेशर को नियंत्रण में रखें। अनुवांशिक बीमारी से अगर आप पीड़ित हैं, परिवार में किसी को पहले से किडनी की बीमारी है तो समय समय पर अपनी किडनी का जांच कराएं और कोई भी दवाई बिना डॉक्टरी सलाह के ना लें।
अनेक और खान पान के लिए क्या करना पड़ेगा?
कहते हैं जो इसमें खान पान पे भी अगर हो गया तो खान पान पे विशेष परहेज करना है, क्योंकि ये गंदगी को हमारे शरीर की जितनी भी अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको ये प्यूरी प्यूरिफाई करता है, तो इसका बचे रहना बहुत ज़रूरी है जिंद मतलब ज़िंदगी जीने के लिए। तो खान पान के लिए क्या परहेज करें?
तो जैसा कि खान पान में यही ध्यान रखना है कि जैसे स्वस्थ शरीर के लिए एक संतुलित आहार बहुत ज़रूरी है, उसी तरीके से किडनी को प्रोटेक्ट रखने के लिए भी आपको एक संतुलित आहार लेना है। समय समय पर आप व्यायाम करते रहिए, एक्सरसाइज करते रहिए, फिट रहिए। और जहाँ तक खान पान का सवाल है तो जो खान पान एक स्वस्थ खान पान है वो आपको भी उसका भी सेवन करना है। जब बीमारी अपने अंतिम स्टेज पे होती है तब हम कहते हैं कि कुछ प्रोटीन के पदार्थों का रिस्ट्रिक्शन करें, अदरवाइज़ आप जो एक स्वस्थ खाना है वो आप खा सकते हैं।
आ, कुछ कुछ विशेष परहेज की ज़रूरत है, जैसे ऑयली फूड हुआ, इस तरह की चीज़ हुए, कुछ परहेज की भी ज़रूरत पड़ेगी?
तो जैसा हमने कहा कि परहेज़ की जहाँ का कहा जहाँ तक सवाल है तो कोई भी एक आदमी जो कि नॉर्मल जो ख़राब खाना हम किसको कहते हैं, जंक फूड हुआ, ऑयली फूड हुआ, वो किसी को भी नहीं खाना चाहिए। तो उसी तरीके से किडनी के मरीज़ों में भी इन चीज़ों का कम से कम सेवन किया जाए।